Hello Friends, 17 दिसंबर 2010 Tunisia के एक नौजवान जो कि सब्जियां बेचता था, उसने अपने आप को आग लगाकर पुलिस की जो हरासमेंट और नाजायज़ी थी उसके ख़िलाफ़ एक प्रोटेस्ट किया। लेकिन 4 जनवरी 2011 को उस नौजवान जिसका नाम मोहम्मद बजूजी था उसकी डेथ हो गई। लेकिन उसकी इस मौत ने पूरे मुल्क में कॉस्ट ऑफ लिविंग और कंट्री का जो अथॉरिटेरियन प्रेसिडेंट था Zine El Abidine Ben Ali उसके ख़िलाफ़ मुजाहरे शुरू हो गए। दस दिन के बाद Zine El Abidine Ben Ali का तेईस साल जो दौर हुकूमत था Tunisia पे वो ख़त्म हुआ जब उसको सऊदी अरब जला वतन किया गया। उसके बाद तेईस अक्टूबर 2011 को Tunisia में फ्री और फेयर इलेक्शंस हुए। Tunisia में एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आई। इन प्रोटेस्ट की वजह से पूरी Arab world में एक बगावत सी आ गई और लोगों ने अथॉरिटेरियनिज्म, corruption और पावर्टी के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट शुरू कर दिए। 25 जनवरी 2011 को Egypt में हज़ारों लोग कायरो में जमा हुए और उन्होंने Hosni Mubarak के 30 इयर्स रूल के ख़िलाफ़ भी प्रोटेस्ट किया। और इसी तरह ये प्रोटेस्ट Egypt में भी कामयाब हुए और 11 फरवरी 2011 को Hosni Mubarak ने रिज़ाइन करके जो पावर थी वो मिलिट्री के हैंड ओवर कर दी और इसी तरह उसका जो Egypt पे 30 ईयर रूल था वो ख़त्म हुआ। Libya में भी उस वक्त Colonel Gaddafi की ही हुकूमत थी जिसको रेबल्स ने पकड़ कर मार दिया। और Syria में भी इसी तरह ये प्रोटेस्ट शुरू हुए बशर अल असद की हुकूमत के ख़िलाफ़, लेकिन उसने इन प्रोटेस्ट को हैवी हैंडेडली डील किया और उनको रिप्रेस करने की कोशिश की, जिसके नतीजे में Syria में एक सिविल वार शुरू हुआ, जिसके बाद वहाँ पर बहुत ही खूना रेज़ी हुई और आईएसआईएस जैसी तंजीमों की भी शुरुआत हुई। Yemen में Ali Abdullah Saleh तैंतीस साल से हुकूमत कर रहा था और उसने भी 27 फरवरी 2012 को इन प्रोटेस्ट के प्रेशर की वजह से जो उसकी पावर थी उसने अपने डिप्टी मंसूर हादी को ट्रांसफ़र कर दी। इसी तरह 15 फरवरी 2011 को ये प्रोटेस्ट Bahrain में भी हुए, जहाँ पर लोग बड़ी तादाद में जमा हुए और उन्होंने वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की और ह्यूमन राइट्स रिफॉर्म्स की डिमांड की और ये भी कहा कि जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उनको भी रिहा किया जाए, जो कि उस वक्त की ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट के सामने बड़ी डिमांड्स थी। इन प्रोटेस्ट की वजह से और पब्लिक प्रेशर की वजह से Jordan और Kuwait की जो पार्लियामेंट है उनको भी डिसॉल्व किया गया और इन uprisings की वजह से पूरी दुनिया को डेमोन्स्ट्रेशंस और पीसफुल प्रोटेस्ट की ताकत का पता चला और ये भी पता चला कि जो इस्लामिक नेशंस में मिलियंस ऑफ मुस्लिम्स रह रहे हैं वो फ्री एक्सप्रेशन और डेमोक्रेटिक गवर्नेंस पे ही बिलीव करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।